छत्रपति सिवाजी महाराज हमेशा से भारत के सबसे बड़े वीर योधा के रूप में माने जाते हैं और वो कितने बड़े वीर और कितने सक्तिसाली योधा थे या आपको ये बात चांगर पता चलेगा कि जिस देश इंगलेंड ने भारत के उपर 200 साल राज किया उसके बहुत बड़े गवरनर लॉड माउंट बैटे ने ये कह डाला कि अगर सिवाजी महाराज का जनम इंगलेंड में हुआ होता तो वो सिर्फ प्रित्वे पर नहीं बलके पूरे ब्रहमान में राज करते और जब इंगलेंड के इतने बड़े गवरनर ने ये बात बोली तो सिवाजी महाराज की वीरता के किस्ते पूरी दुनिया में प्रसिद हो गए और पूरी दुनिया उनकी वीरता को सलामी देने लगी और अपने जिस कवच और तलवार से सिवाजी महाराज ने सारी बुराये को खतम किया तावे तलवार आज इंग्लेंड के एक लाइबरेरी में है और शत्रपती सिवाजी महाराज के इस तलवार का नाम जगदंब है और इसको भारत लाने की बात काफी समय से चल रही है और शत्रपती सिवाजी महाराज को अपना भगवान मानने वाले महाराज के हर सल शुरुवे ने अपने खून से परधान मंतरी मोधी को एक पत्र लिखा है जिसमें उन्योंने सिवाजी महाराज की तलवार को वापस भारत लाने का जिकर किया है और स्वया महराज के मुखे मंतरी उद्धर ठाकरे ने प्रधार मंतरी मोदीर से इस विशाय के बारे में बात करी है आपका इस विशाय के बारे में क्या विचार रहे हैं?